जी आसम अलेकुम आज के इस वीडियो टिटोरियल में हम टाइल्स फाइंड आउट करने जा रहे हैं for the toilets with the help of plant swift okay so toilets में याद रखिएगा कि हमारे पास floor tiling भी आनी है और wall tiling भी आनी है दूनों हमने find out करनी है इससे पहले हमने estimation की थी with the help of autocad in excel अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो जाएं पहले वो वीडियो देख लें फिर आपने यहाँ पर move करने हैं चुंकि यहाँ पर मैं चीजों को थोड़ा quickly कर रहा हूँ वहाँ पर मैंने detail दी थी और इसके साथ साथ अगर आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लें बल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इसी तरह की informative वीडियो आप तेक point दी रहें तो चलिए start करते हैं ओके तो यह है हमारे पास architectural plan in this section और यह है toilet जहां पर हमने flow tiling को भी find out करना है और wall tiling को भी find out करना है अब tiling work में एक चीज़ याद रखिएगा कि आपके पास internal elevation का होना बहुत लास्मी है अगर आप wall tiling find out कर रहे हैं तो आपको यह पता चल सके कि wall tiling कि लेवल देखे तो मेरे पास internal elevation है यहां पर और wall tiling जो है हमारी lentil level देखे ठीक है main के door level देखे जो डोल का जो level है same हमारे पास walls भी sorry जो wall tiling है वहां देख आनी है ठीक है तो यह हमारे पास toilet सबसे पहले हमने flow tiling को find out करना है उसके बाद हमने क्या find out करना है wall tiling को find out करना है तो इसके लिए important है कि आप take out में जब आएं तो यह जो चीज़े हैं इनको आप क्या करें hide कर देए यह जो layers है इनको आपने hide करना है अगर plaster work की find में बात की जाए तो मैं इन तमाम layers को यहां से off करता हूँ no need for these ठीक है आप off कर सकते हैं इस तरह से और उसके बाद next to it मैंने off करना है brick work को भी ठीक है यहां से brick work को भी off कर लेता हूँ ताकि चीज़े मेरे लिए easy हों करने के लिए तो यह done हो गया यहां से अब सबसे पहले मैं floor tile को find out करना है तो मैं यहां पर आकर एक folder create करूँगा जिसका में नाम होगा tile works ठीक है इसके अंडर create होए तो आपने इसको move करना है यहां तक यह हमारे पास tile works है अब tile works में floor tile है और हमारे पास next क्या चीज़ है wall tile floor tile के लिए हमें directly area required no direction is over there so मुझे क्या चाहिए मुझे area चाहिए so इसके लिए मैं area tool का use करूँगा tools मैंने पहले से discuss कर ली है सो मैं इनको quickly ही कर रहा हूँ so मैं यहां पर लिखूँगा floor tiles right folder choose करना बहुत important होते है और no need to go into the advance और मैं इसका area find out करने चाहँ अब आपने इसको zoom कर लेना है फिर आपने M tool के साथ इसको magnify करके आपने देखना है कि यह कहां से अब यह है फिर यहां तक आ गया यहां सही start हो नहीं है ना tiles इस level से आपकी tiles start हो नहीं ठीक है आगे marble हो जाने है फिर यहां पर आगे हमें बड़ी carefully आपने points देने है ठीक है points बहुत important होते है जोंकि यहां पर snapping कोई नहीं है तो फिर आपने carefully points देने होते है फिर यहां पर आ गया और फिर यह मैंने close कर दिया stop कर दें तो यह देखे total area मेरे पास आ गया यहां पर that is 2.77 meter square for the flow tiling I am talking about तो इस तरह से हमने flow tiling अब next to it हमने wall tiling wall tiling के लिए आपने क्या करना है total parameter जिस तरह हमने plastering work में find out किया था into हमने tile की height को find out करना है तो इसके लिए हमने क्या करना है linear tool का use करना है ठीक है और linear tool में हमारे पास आ जाना है floor and then walls, wall tiles उसके बाद right folder को choose करना बहुत important हो दो एडवांस में जाएं जहां पर चूंकि हमें wall height भी required है तो मैं यहां पर आ गया ok कर दिया और फिर इसके बाद आपने point to point भी आप select कर सकते हैं और box भी तो यहां पर मुझे rectangle type है तो मैं यहां से क्या select करता हूं point to point sorry box और मैं total area find out कर ले check करें और आपने यहां पर wall height देखें यह door level तक है याद रखी गए यहां देख और यह जो door है ना इसकी जो total height ही 2.1 meter है हमने देखा था detection के दोरान भी आप यहां पर देख सकते हैं जिस तरह यहां पर यह देखें Excel की sheet में आ जाए ठीक है यह 2.1 जो door की height है ठीक है तो मैं यहां से आ गया मैंने इसको किया double click इसको किया double click और इसको मैंने किया 2.1 meter तक हमने tiling करनी है ओके कर दिया अधिक यहां एक detection भी डीटू की detection है वी वन जो है वो उसका level उपर है डीटू की detection हमने करनी है एक तो मैं count tool में गया डीटू है चुंके sorry और इसके बाद हमने करना क जो है कि right folder और okay करके मैं यहां से इसको डिडेक्ट करूंगा ठीक है एक डीटू है तो यह इस तरह से हमने tiling work को find out कर ली है अब next इस तरह हम process करते है आ रहे हमने estimating की tab में चले जाना है यहां से बाकि तमाम चीज़ों को आपने minimize करके वो जो export करना जा रहे है आप उसको आ कर देने हमने delete यहां से और हमें जो requirements है वो यह है इसके बाद आप insert में अगर आ जाएं तो यह numbers भी हमें required होंगे numbers और tile work टेक अफ ही आ गया यहां से आप कर देने इसको delete इसको कर दे-1 क्योंकि door जो है वो हमने detect करना है इसके बाद यह आ गया हमारे पास serial number then description number then we have takeoff so takeoff में हमारे पास दो चीज़े एक तो area हमारे पास और दूसरा हमारे पास parameter है so इसको इसको इसी तरह रहने दे wall width की हमें requirement नहीं है depth की भी नहीं चाहिए हमें wall height हमें चाहिए unit आप delete कर दें यहां से and then we have to find out the quantity अब d2 के अगर size की बात की जाए तो यह हमने देखा था यहां पर d2 का size है वो है 0.75 by 2.1 so मैं यहां पर लिखता हूं 0.75 by 2.1 ठीक है यह हमने deduct करना है और यहां number में हमने करना है 1 and then 1 अब हम quantity find out करने जा रहे हैं तो numbers multiply by take up यह area हमारे पास और यहां पर float आए रहे है चूंकि तो हमें height ने required है लेकिन यहां हमने क्या करना है numbers multiply by parameter multiply by हमने height को भी यहां पर include करना है ठीक है so अगर मैं यहां पर double करूँ यह यह और यह ठीक है यह तमाम चीज़ें आपने करना है इसके बाद अगर deduction की बहुत की जाए तो यह की deduction है so this multiply by this multiply by this hit enter करने तो यह deduction भी आगी है इस तरह से आपने find out करना है right click करें format cell में चले जाएं जिससरा हमने पहले की है ठीक है चीज़ों को जल्दी कर रहा हूं चूंकि यह तमाम चीज़ें हमने पहले से कर रखी है यह जो modification हम कर रहे हैं यहां पर हमने पहले से कर रखी है अगर आप नए इस वीडियो पर तो definitely आपको पिछली जो वीडियो से आपने वह देखनी है आट सम में जाके hit enter करने तो यह total जो tile work का एरी है वह आ जाना है rename करें tile works ठीक है right click करें mover copy कर दें इसको move तो sorry select the sheet वह sheet लाज़मी open हो ने चाहिए और वहां पर आपने इसको move कर देने तो देखें internal and external plaster के बाद tile work है देखें यह तमाम चीज़े हमने find out की हैं यहां पर आट सो यह basic process कि हम किस तरह से tile work को find out कर सकते हैं whether वह flow tiling हो या फिर wall tiling हो मिलते नेक्स tutorial में आला हाफिज